LBW LBW कुछ हद तक फुटबॉल में आफसाइड वाले असूल की तरह है बहुत सारे लोग इसे जानने का दावा करते हैं लेकिन कितने लोग वाकई इसे जानते हैं हमारी मुफीद चेकलिस्ट का मतलब ये है कि चाहे आप किसी भी बैनलकवामी टेस्ट मैच या समंदर के किनारे किसी बच्चों के मैच में अमपारिंग कर रहे हूँ घैर जानबदारी के मद्दे नजर आपकी शौरत काइम रहेगी पांच बनियादी असूल काबले गोर है बल्ले बाज LBW आउट होता है अगर एक गेन बाज ऐसी गेन करता है जो नो बॉल नहीं है इस बदनसीब साथी के बरखिलाफ दो अगर गेन को उसकी पूरी दूरी पर बीच में ना रोका जाए तो ये विकेट और विकेट की लाइन के बीच या बल्ले बाज की विकेट के ओफ साइट पर टपा खाती है अगर गेन लेक स्टम की लाइन के बाहर टपा खाती है तो उसे आउट नहीं माना जा सकता तीन गेन बल्ले बाज से टकराती है या तो सीधे या टपा खाने के बाज और बल्ले बाज के अपने बल्ले से उसको मारने से पहले 4. यहां पर आकर यह थोड़ा सा ज्यादा पहचीदा हो जाता है अगर बल्ले बाज गेंद को खेलने की वाकी कोशिश का रहा था तो अगर बल्ले बाज ने गेंद को खेलने की वाकी कोशिश नहीं की तो राप्ता या तो विकेट से विकेट के बीच या ओफ स्टम की लाइन के बाहर होना ज़रूरी है 5. यह नाजुक मामला है अगर बल्ले बाज ने बीच में ना रोका होता तो गेंद स्टम से ज़रूर टकरा जाते कोई सवालात हैं? नीली वाली किताब में बस कानून नमबर 36 से रुजू करें